स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो science Thursday में। आज हम लोग बात करेंगे supercontinuum Laser के बारे में। तो आइए समझते हैं इसे। तो सबसे पहले समझिए लेज़र है क्या। तो लेज़र नेचर से, मतलब लेज़र जब भी आप बात कर रहे हैं तो वो एक नैरो बैंड के बारे में बात कर रहे हैं, यानी कि हमारा लाइट में बहुत सारा बैंड होता है, बहुत सारी फ्रीक्वेंसीज होती हैं, वो सब मिक्स रहता है। तो जैसे यहाँ पे ये ट्यूबलाइट है, वो ट्यूबलाइट से सब चीज़ निकल रहा है, मिक्स है, और उसे हम लोग वाइड बैंड कहेंगे। यानी कि अगर उसे आप स्पेक्ट्रम में खोल के देखेंगे सब चीज़ है, सब मिक्स किया हुआ है। लेकिन लेज़र जब भी बात करते हैं वो जनरली आपका नैरो बैंड होता है। जैसे ये सब आप लेज़र देख सकते हो, तो ये सब जनरली आपका नैरो बैंड रहता है। तो आप देख सकते हैं कि वो नैरो बैंड है। अब रहा बात की उसका मतलब क्या था, उसका मतलब होता है जनरली वो मोनोक्रोमैटिक होता है, यानी कि उसमें एक ही कलर होने वाला है। कोई भी हो सकता है, कोई भी कलर हो सकता है, लेकिन एक ही कलर होगा, यानी कि इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा होगा, स्प्रेड बहुत कम होगा। इसी को हम लोग नैरो बैंड कहते हैं। और डायरेक्शनल बहुत होता है। और ये समझना बहुत ज़रूरी है, लेज़र का अगर आप optics हटा भी देते हैं तो optics वहाँ पे एक्चुअली सिर्फ क्वालिटी सुधारने के लिए दिया जाता है, ज़रूरी नहीं है। लेज़र अपने ही डिज़ाइन से ये रहता है, आ, मतलब उसका जो बीम पैटर्न बनता है वो उसी के आ, मतलब फिजिक्स लेवल पर बन रहा है, ये समझना बहुत ज़रूरी है। वो रहेगा। अगर डायोड लेज़र भी लेते हैं उसका भी बीम आ, मतलब बन ही जाएगा। हम लोग लेंस कॉलिमेशन ये सब इसलिए करते हैं क्वालिटी इंप्रूव करने के लिए, लेकिन वो हमेशा डायरेक्शनल ही रहेगा, कोहेरेंट रहेगा, यानी कि सारे वेव्स एंड ट्रॉफ्स जो हैं वो एक साथ चल रहे हैं, तभी जाके ये लॉन्ग डिस्टेंस तक जा पाता है। तो ये हो गया आपका लेज़र का प्रिंसिपल। अब रहा बात की आपको कई तरह के Lasers आते हैं, कई रंग के लेज़र आते हैं, लेकिन क्या करें अगर आपको ज़रूरत है कलर लेज़र का, यानी कि एक कलर नहीं, कलर लेज़र का, यानी कि पूरी तरह से उसमें सारा चीज़ हो, वाइट स्पेक्ट्रम। जैसे कि आप इनकैंडेसेंट बल्ब लेते हैं, वो जब हीट करके जब ग्लो करता है वो बहुत अच्छा स्पेक्ट्रम देता है, वन ऑफ द बेस्ट कहा जाता है स्पेक्ट्रम के मामले में। तो अगर आप वो चाहते हैं और लेज़र का सारा प्रॉफिट चाहते हैं, मतलब कि आपको लेज़र का डायरेक्शनलिटी चाहिए, लेज़र का कोहेरेंस चाहिए, लेकिन मोनोक्रोमैटिक नहीं चाहिए, तब क्या करेंगे? तो इसी को सॉल्व करने के लिए supercontinuum का आ, मतलब समझिए खोज हुआ था। supercontinuum कोई खोज नहीं रहा था, बस रैंडमली किसी को मिल गया ऐसा समझिए। मैंने नीचे वो आ, मतलब साइंटिस्ट जिन्होंने खोजा उनका वीडियो दे दिया और वो जिंदा है। तो यहाँ पे समझिए collection of non linear processes, यानी कि एक चीज़ से ऐसा नहीं होता है, कई सारे चीज़ मिल के शादी ब्याह कर लेते हैं, उससे आपका ये चीज़ हो जाता है। तो होता यह है कि आप ये पंप करते हो, पंप करने के बाद जब लेज़र बीम जाता है तो लेज़र बीम हमेशा एकदम ये होगा, हाँ, नैरो होगा, एक बहुत हाई पल्स रहेगा और उसके एनर्जी एकदम फोकस रहेगी। जो भी स्पेक्ट्रम हो, ग्रीन हो तो ग्रीन पे फोकस है, ब्लू है तो ब्लू पे फोकस है, बहुत बढ़िया बात है। लेकिन वो स्प्रेड हो जाता है फाइबर में जाने के बाद, यानी कि आप फाइबर में इनपुट एक डालोगे और वो जाते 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 पूरा ये हो जाएगा, सारे स्पेक्ट्रम में फैल जाएगा। तो आप अगर जैसे कलर लेज़र के बारे में बात कर रहे हैं तो वो लिटरली वाइट कलर निकलने लगेगा और उसे अगर आप प्रिज्म से बांटेंगे तो ऐसा नहीं होगा कि तीन कलर निकलेगा। जैसे कि प्रोजेक्टर के केस में लेज़र प्रोजेक्टर जो यूज़ होता है थिएटर सब में, उसमें तीन ये इस्तेमाल होता है आपका ब्लू, ग्रीन, रेड, वो मिक्स करके इल्यूजन दे रहा है। सही का ब्रॉडबैंड नहीं, यहाँ पे आपको सही का ब्रॉडबैंड मिल रहा है, यानी कि जैसा इनकैंडेसेंट लाइट बल्ब में होता है, मतलब इसका आउटपुट एक्चुअली अगर ढंग से बनाया जाए तो ऑलमोस्ट एलईडी से भी बेटर रहता है, क्योंकि एलईडी में एक्चुअली होता है आपका ब्लू एलईडी, वो इमिट, ये फॉस्फर को इग्नाइट करता है, फॉस्फर इमिट करता है, तो हमेशा एक थोड़ा सा ब्लू का पिक रहता है, ये बहुत स्मूथ दे देता है आउटपुट। तो यहाँ पे कौन-कौन सा चीज़ है, अब यही समझिए, जो लोग आप सुनते हो ना कि हम पीएचडी कर रहे हैं, ऑप्टिक्स पे पढ़ाई कर रहे हैं, वो लोग क्या कहते हैं, यही सब चीज़ वो पढ़ते हैं। Self phase modulation, four wave mixing, यानी कि आपका दो घुसेगा, इसमें एक तीसरा नया बन जाएगा। फिर आपका कोई simultaneous Raman scatter S R S, यानी कि इसमें घुस रहा है कोई अलग स्पेक्ट्रम का निकलने लग जाएगा photo. Cross phase modulation X P M के मामले से, फिर सर्टन फ्यूजन और सर्टन सेल्फ फ्रीक्वेंसी शिफ्ट। ये एक चीज़ से कुछ नहीं हो रहा है, ये समझना बहुत ज़रूरी है। फाइबर में बहुत सारे चीज़ हो रहे हैं और उसी समझिए जो एनर्जी आपने डाला वो जो कि एकदम पीक था वो धीरे धीरे ब्रॉड होना शुरू हो जाता है। और अगर सब चीज़ सही से रहा, मतलब आपका फाइबर का ट्यूनिंग सही रहा और सारे ये सब हुए, तो आपको प्योर वाइट मिलेगा, मतलब एकदम बढ़िया से सारा स्पेक्ट्रम में फैला हुआ रहे। और ये समझना बहुत ज़रूरी है, मैं यहाँ कलर की बात कर रहा हूँ लेकिन ज़रूरी नहीं है। लेज़र जनरली होता है मोनोक्रोमेटिक, यानी काफ़ी नैरो बैंड होता है। अगर आप इंफ्रारेड में बात करते हैं तो भी ये लॉजिक लग सकता है, यानी कि मान लीजिए आपका लेज़र जो है मेटल कटिंग लेज़र जैसे मान लीजिए बहुत नैरो बैंड है, आपको किसी कारण से चाहिए कि सर मेरे को इसका स्पेक्ट्रम बढ़ा करके दे दो, वो भी इसमें से किया जा सकता है, उसे को भी supercontinuum कहेंगे। वही समझिए, लेज़र का आप लाइन ले रहे हो उसको स्प्रेड कर दो, लेकिन अभी भी आपके पास कोहिरेंस है, अभी भी आपके पास मतलब लेज़र का सब सिग्नेचर है, बस ये हो जा रहा है कि उसमें मोनोक्रोमैटिक नेचर खत्म कर दे रहे हैं, ये सारों का इस्तेमाल करके, एक से नहीं। इसलिए इसके लिए जनरली जो फाइबर लगता है काफ़ी लंबा फाइबर लगता है, और जितना ज़्यादा फाइबर रहेगा उतना क्वालिटी अच्छी हो जाती है। तो इसे हम लोग कहते हैं supercontinuum. तो फिर बात करते हैं ऐसा बनाते कैसे, तो यहाँ पे समझिए कि पल्स्ड लेज़र का इस्तेमाल किया जाए। ये जनरली कंटिन्यूअस लेज़र में मैंने कहीं नहीं देखा पल्स्ड लेज़र। अब हाँ ये समझिए आपको देखने में लगेगा कि वो ऑन है हर टाइम, लेकिन पल्स्ड लेज़र ऐसा होता है वो बहुत ज़्यादा बर्स्ट पावर बहुत छोटे सेकंड में देता है, जैसे यक्टो सेकंड तक में, कुछ कुछ केसेस में यक्टो सेकंड्स का पल्स डंप किया जाता है। अब वो मतलब कम कई लाख पल्स अगर आपका दे रहा है एक सेकंड में, आपको लगेगा वो कंटिन्यूसली ऑन है, लेकिन जनरली जब भी आप बात कर रहे हैं supercontinuum Laser के बारे में, जनरली वो पल्स्ड होता है। तो पल्स्ड सोर्स इस्तेमाल करते हैं, जो आप देख लीजिए कि एकदम वेवलेंथ जो था एकदम नैरो बैंडविड्थ था, ये जाएगा, ये आपका फाइबर में इसको आप ये करते हैं, ठूसते हैं, फाइबर में जाके इसका ये होता है ब्रॉडनिंग, यानी कि ये वेवलेंथ खींच के वेवलेंथ वो कर देते हैं, एनर्जी घट जाता है। यहाँ पे समझिए वो नहीं हो रहा है, जैसे फाइबर लेजर में हो रहा है कि लेजिंग हो रही है, यहाँ पे लेजिंग जैसा चीज़ नहीं हो रहा है, यहाँ पे समझिए बस ब्रॉडनिंग हो रही है, इसको लेके खींच दे रहे हैं, पूरा आपका स्पेक्ट्रम कर दे रहे हैं।
और यहाँ पे समझिए लो एफिशिएंसी होता है, यानी कि Fiber Laser काफ़ी एफिशिएंट हो सकता है, ये बाय डिफ़ॉल्ट अपना मतलब फिजिकल लेवल पे बहुत ज़्यादा एफिशिएंट नहीं हो पाता है और इस पे आर एन डी अभी भी चल रही है। Fiber Laser समझिए अब हम लोग ऑलमोस्ट कमर्शियल लेवल पे पहुँच गए हैं कि गाड़ी खुल गई है, बस उसको और मतलब और प्रॉफिट के लिए और एफिशिएंट बनाओ और पावरफुल यूजेस के लिए डिफेंस इंडस्ट्री के लिए और तगड़ा बनाओ, हो गया वो मतलब ऑलमोस्ट सेटल होने पे आ गया कि सर यही होना था, ये हो गया है। यहाँ पे अभी गाड़ी बहुत ताज़ा है, यानी कि कुछ साल पहले तक आ, मतलब 10 वाट का भी कंटिन्यूस लाइट सोर्स मिलना मुश्किल था, यानी कि अगर आप एक बॉक्स खरीदते कि सर मेरे को माइक्रोस्कोप के लिए चाहिए 10 वाट का लाइट, बहुत हुआ तो उतना ही मिलता था। आजकल आप 20 वाट 25 वाट तक जा सकते हैं, क्या बोल रहे हैं, ये एफिशिएंट कम होता है। और इसके लिए आप फाइबर जो इस्तेमाल करते हैं वो हॉलो फाइबर भी हो सकता है, कई जगह पे फाइबर हॉलो फाइबर इस्तेमाल किए जाते हैं। इसका ज्योमेट्री अलग तरह का रहता है, कुछ कुछ केसेस में हेक्सागोनल ज्योमेट्री रहता है, कुछ कुछ में सिलेंड्रिकल रहता है और कुछ कुछ में नॉर्मल कम्युनिकेशन फाइबर ही यूज़ कर देते हैं। मतलब अगर आप कम्युनिकेशन फाइबर खरीदते हैं तो आप घर में भी कर सकते हैं। एक यूट्यूबर कर चुका है जो ये इसका जनरेशन, यानी पल्स सोर्स से इनपुट मारा और supercontinuum आउटपुट निकाल दिया, और जो फाइबर इस्तेमाल किया तो नॉर्मल कम्युनिकेशन फाइबर था, वो फैंसी फाइबर नहीं, नॉर्मल कम्युनिकेशन फाइबर। जनरली जितने भी प्रोफेशनल इक्विपमेंट होता है उसमें वो फैंसी फाइबर ही यूज़ होता है। तो ऐसे करके काम होता है। आपने पल्स लेज़र लिया, फाइबर के अंदर गए, फाइबर के अंदर उसमें क्वांटम इफेक्ट्स होने लगे, और अगर सही से ले रहे हैं मतलब हॉलो चेम्बर ले रहे हैं, बहुत सारे इफेक्ट्स होगा, उस इफेक्ट का आउटपुट होगा कि ये एनर्जी आप स्प्रेड कर दोगे और वो पूरा एक स्मूथ कंटिन्यूअस देगा। और अभी भी वो लेज़र ही है, अभी भी वो कंटिन्यूअम है, मतलब यानी कि अगर उसे आप मारते हैं बिना लेंस के ही वो बहुत दूर जाएगा, लेंस बस उसका क्वालिटी सुधार देगा और उसका सारा वेव सिंक्रोनाइज्ड रहेगा, परफेक्ट रहता है। तो बात करते हैं किस तरह का व्हाइट लेज़र का यूज़ है। हाँ, सबसे इसका ज़्यादा यूज़ होता है ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप में। मतलब ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप काम करता है, उसमें ज़रूरत क्या है, आप लोग ध्यान देते होंगे ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप आप जितना जूम करते हैं उसको बहुत लाइट चाहिए होता है, ठीक है, पहला वो बात है। अब बढ़ा बात की अगर उसे आप इमिट करते हैं नॉर्मल एलईडी से, एलईडी का लाइट कोहेरेंट नहीं है, यानी कि कितनी उसकी ब्राइटनेस है वो बहुत ख़राब होती है। लेज़र से आप समझिए क्या क्यों मेटल काट पाता है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा एनर्जी बहुत छोटे जगह पे फोकस कर सकता है। अगर आप किसी चीज़ को स्टडी करना चाहते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा लाइट बहुत छोटे जगह पे फोकस करना है। अगर वो लेज़र नहीं है आप कर ही नहीं सकते, मतलब उसका लाइट का फंडामेंटल प्रॉपर्टी लिमिट कर देता है। वहीं पे अगर आपके पास एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम लेज़र है, उसे आप फोकस करते हैं भैया एकदम छोटे जगह पे फोकस हो जाओ, वो बहुत बढ़िया से। और यहाँ पे आप ये नहीं कर सकते आर जी बी मिक्स करते हैं, क्योंकि वो मतलब लिटरली गैप आ जाएँगे उसमें, बैंड में गैप आ जाएगा, बहुत ख़राब दिखेगा। इसीलिए आपको सुपर ये चाहिए, कंटिन्यूम चाहिए। और इससे ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप एक्चुअली नया जान पा गया, मतलब ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप लोग छोड़ भी दिए थे, लेकिन जब से ये आने शुरू हो गए बहुत ज़्यादा रेजोल्यूशन, क्योंकि बहुत बड़ा एरिया दिखता है ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप में एक शॉट में, और बहुत अच्छा से आप इल्यूमिनेट करके बहुत ऐसा चीज़ देख सकते हैं जो नॉर्मल किसी और टेलीस्कोप में नहीं दिखेगा, टेलीस्कोप बोल रहा हूँ, माइक्रोस्कोप में नहीं दिखेगा। तो वही समझिए ऑप्टिकल रेजोल्यूशन का एक लिमिट है, लेकिन वहाँ तक हम लोग जा ही नहीं पा रहे थे क्योंकि लाइट ही गंदा था। लाइट को जब लेज़र में बदल दिए तब हम लोग काफ़ी उसके नज़दीक तक पहुँच गए।
फिर हो गया स्केस्ट्रो, ये स्पेक्ट्रोस्कोपी, यानी कि अगर आपके पास लेज़र है जो कि पूरा स्मूथ बैंड है, उसको आप किसी भी सैंपल साइज से आप मारते हैं तो वो आपको बहुत अच्छा से दिखाएगा सर इसमें कौन-कौन से एलिमेंट्स हैं, कौन-कौन सा क्या है। ये आपके ड्रग इंडस्ट्री में इसके लिए सीधे-सीधे चुपचाप से पैसा लो, हमको दे दो। क्या आप रेड लेज़र से कर सकते हैं? थोड़ा सा कर सकते हैं। ब्लू लेज़र से कर सकते हैं? कर सकते हैं। लेकिन घूम फिर के बहुत सारे मशीन लगाने पड़ जाते हैं अलग-अलग वेवलेंथ के लिए। यहाँ पे कि सर एक मशीन एक सोर्स और पूरा अच्छा से वो डिटेल निकाल देता है, कच्चा चिट्ठा निकाल के दे देता है। तो सीधे-सीधे मेडिकल इंडस्ट्री बोलती है चुपचाप से पैसा लो, हमको ये दे दो। मतलब जितने भी ड्रग्स कंपनी है उन सब के पास इसका कोई ना कोई जुगाड़ रहता है। फिर हो गया ऑप्टिकल फाइबर करेक्टराइजेशन। आज के टाइम में ऑप्टिकल फाइबर बहुत महंगा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत जिसको कहते हैं ना बिलियन ट्रिलियन डॉलर इंडस्ट्री है, टेंशन नहीं लेना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब रहा बात आप उसे टेस्ट कैसे करोगे, क्योंकि कोई भी आप फाइबर लेते हो वो हर चीज़ को नहीं सपोर्ट करता है। कोई ऐसा फाइबर आप नहीं बना सकते कि हर वेवलेंथ उसमें सही से चल जाए। किसी में होगा कि आपका इंफ्रारेड बहुत अच्छा चलता है, किसी में ऐसा होगा कि आपका रेड बहुत अच्छा चलता है, किसी में होगा आपका ब्लू अच्छा चलता है। लेकिन अगर आपका सोर्स अच्छा नहीं है तो आप टेस्ट कैसे करोगे? तो ये लेज़र है और इसमें पूरा वाइट है। और बाय द वे ज़रूरी नहीं है कि ये आपका आ, मतलब इंफ्रारेड से स्टार्ट हो और ख़त्म हो जाए ब्लू पे, ये अल्ट्रावायलेट तक भी जा सकता है। और कुछ कुछ केसेस में इंफ्रारेड में बहुत स्ट्रेच किया जाता है। ये आप डिज़ाइन करोगे, डिज़ाइन के टाइम में आप सेलेक्ट कर सकते हो कि आप किस तरफ का स्कैटरिंग चाहते हो। आप चाहते हो कि सर मेरे को बहुत इंफ्रारेड दो, क्योंकि मतलब आप टेस्टिंग करना चाहते हो, तो वो कर सकते हैं। वो बहुत फ़ायदेमंद है फाइबर ऑप्टिक्स मैन्युफैक्चरिंग के लिए। फ्रीक्वेंसी कोम्ब, ये अलग science लेवल का technology है, लेकिन समझिए आपके एटॉमिक क्लॉक किस पे चलते हैं, फ्रीक्वेंसी क्लॉक पे चलते हैं। फ्रीक्वेंसी कोम के लिए, फ्रीक्वेंसी कोम के लिए इसका होना ज़रूरी है। ये जितना अच्छा से रहेगा, जितना स्मूथ रहेगा, उतना बम बम काम करेगा। फिर ऑप्टिकल कम्युनिकेशन, ये मुझे नहीं समझ में आता, लेकिन ऑब्वियसली काफ़ी लोग क्लेम कर रहे हैं, लेकिन मुझे नहीं समझ में आता कि इसका कम्युनिकेशन में क्या फ़ायदा है। कम्युनिकेशन में एक्चुअली आप चाहते हो अलग अलग लेज़र रहे, जैसे मैंने बताया सिनेमा प्रोजेक्टर में आप चाहते हो कि तीन अलग अलग लाइट रहे, क्योंकि तब आपका वीडियो फाइल का कलर चैनल अलग कर दिया जाएगा, रेड ब्लू ग्रीन कर दिया जाएगा और सबको एक एक डायोड के पास भेज देंगे। कम्युनिकेशन में भी जनरली वही करते हैं कि आपका एक डायोड रहता है, मतलब रेड का होगा, दूसरा ब्लू का है, तीसरा ग्रीन का है, ऐसे ऐसे करके खूब सारे डायोड्स रहते हैं, उसमें ऑन ऑफ ऑन ऑफ करके आप सिग्नल भेज रहे हो। supercontinuum तो सोर्स ही आपका एक दे रहा है, तो उसको ऑन ऑफ करोगे तो वाइट ऑन ऑफ होगा, मैं नहीं जान रहा हूँ। तो मतलब मुझे कहीं इसका सही आंसर नहीं मिला जो मैं खोजना चाह रहा था, लेकिन काफ़ी लोग कह रहे हैं कि यूज़ होता है, मे बी। तो यूजेज है बहुत सारे फील्ड में तो है, चाहे वो सैटेलाइट ही हो, चाहे मार्स रोवर्स ही क्यों ना हो, यूज़ तो इसका बहुत है। स्पेक्ट्रोस्कोपी के बिना होना नहीं है। और आप समझ लीजिए कि ऑप्टिकल माइक्रोस्कोप को ऑलमोस्ट ये सेकंड लाइफ दे दिया है, और इंडस्ट्री में सीधा सीधा चुपचाप से पैसा लो, हमको ये दे दो। इस इंस्पेक्शन के लिए खासतौर पे जैसे मोबाइल का सेंसर आप बना रहे हो, उस सेंसर को स्कैन कैसे करोगे कि सर सेंसर सही बना है कि उसमें डिफेक्टेड डेड पिक्सल्स होता है, हर हर उसमें होता है, लेकिन आप चेक कैसे करोगे ऑप्टिकली? वो करने के लिए लाइट अच्छी होनी चाहिए ताकि उतने छोटे जगह पे फोकस कर सको। ये बोलेगा सर हम संभाल लेते हैं।
अब रहा बात इसके भविष्य में क्या होने वाला है, तो ये समझिए ये फील्ड अभी बहुत यंग है, बहुत जवान है। मतलब लेज़र हम लोग काफ़ी टाइम पहले पकड़ लिए थे, ये मतलब एकदम ताज़ा चीज़ है, मतलब एकदम रीसेंट जिसको कहते हैं, रीसेंट है। और इसका technology भी मैच्योर हो रहा है। ये कितना इमेच्योर है ना कि अभी कोई डेफिनेशन अगर आप खोजेंगे, जैसे कि बहुत सारी चीज़ का डेफिनेशन होता है कि वाइड बैंड आप किसी को बोलते हैं तो जनरली कहा जाता है वन इस टू टेन का रेशियो हो, यानी कि वन एम्पलीट्यूड हो और विथ टेन में हो, रेशियो में बात कर रहे हैं। और इसमें है ही नहीं, supercontinuum है। तो कुछ लोग कहे कि सर अगर आप थोड़ा सा ही बड़ा कर दो supercontinuum है, कुछ लोग कहे नहीं नहीं सर बहुत बड़ा होना चाहिए, जैसे वन इस टू फिफ्टी हो जाए रेशियो से, वो भी फिक्स नहीं हुआ है, तो इसका वर्ड अभी फिक्स नहीं है। supercontinuum का मतलब बस होता है कि लेज़र है और वाइड है, लेकिन ज़रूरी नहीं, मतलब कुछ लोग कहेंगे सर मेरा ब्लू बहुत वाइड है तो उसी को मैं मान ले रहा हूँ supercontinuum, और टेक्निकली सही भी होगा। लेकिन वही समझिए फील्ड अभी बहुत नया है, मैच्योर हो रहा है और इसका बहुत सारा यूज़ अभी तक पता ही नहीं है। मतलब यहाँ पे लोग ट्राई कर रहे हैं कि इसको एकदम छोटा माइक्रो चिप में कर लें, फोटोनिक्स इंडस्ट्री में कर दें। फोटोनिक्स वो जहाँ पे सिलिकॉन बाइनरी कैलकुलेशंस की जगह पे ऑप्टिकल कैलकुलेशंस होगा, ऑन ऑफ ऑन ऑफ करके। तो वही समझिए अभी फील्ड इसका एकदम फ्रेश है। ओ मैंने कॉपी पेस्ट कर दिया एक ही लाइन। तो अभी समझ लीजिए कि इसका क्या-क्या किया जा सकता है अभी हमें पता ही नहीं, गाड़ी अभी खुल रही है, एक एक करके अब लोग इसको रिसर्च कर रहे हैं, एक एक करके डेवलप कर रहे हैं। जैसे कि मेटल Fiber Laser जो था वो पूरा जब डेवलप हुआ तब जाके मेटल कटिंग लेज़र कॉमन चीज़ हो गया, नहीं तो उससे पहले हम लोग प्लाज्मा से नीचे उतरते नहीं थे। मतलब प-, छोटा मेटल है ठीक है, आप मतलब बहुत थिन है यानी पाँच मिलीमीटर का है तो लेज़र से कर दो, लेकिन बड़ा होता है तो शांति से भैया प्लाज्मा से काटो क्योंकि लेज़र नहीं काट पाएगा। जहाँ फाइबर हो गया संभाल लेंगे। तो वैसा इसमें भी होगा। बहुत सारे ऐसे फील्ड्स हैं जिसमें इसका इस्तेमाल होने वाला है आने वाले टाइम में, और अभी गाड़ी खुल ही रही है अभी और इसका डेवलपमेंट अच्छा है। जैसे मैंने एक चिप में बोल रहा हूँ, बहुत सारे और भी चीज़ हो सकते हैं। तो ये फील्ड काफ़ी इंटरेस्टिंग है, काफ़ी नया है और आने वाले टाइम में बहुत इंपॉर्टेंट होगा। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन supercontinuum Laser के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आए, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।